Hello everyone, welcome to Dr. Meenu's Commerce IQ and this is our second video of linear programming problems. Part one में हमने LINEAR PROGRAMMING के बेसिक्स पढ़े थे, इंट्रोडक्शन लिया था उसका और समझा था। और इस पार्ट में हम जो फॉर्मुलेशन है उसके लिए जो स्टेप्स इंपॉर्टेंट हैं, चार स्टेप हैं, उन स्टेप से हम फॉर्मुलेशन करते हैं LINEAR PROGRAMMING की। तो उन्हीं स्टेप्स को हम यहाँ थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे ताकि हम आगे जब प्रॉब्लम्स को फॉर्मुलेट करेंगे तो बहुत आसानी से कर पाएंगे। और ये टॉपिक स्टार्टिंग से पढ़िएगा तो समझ में आएगा। पिछली वीडियो भी देखिए, पार्ट वन वाली जो वीडियो है वो भी देख लीजिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए ताकि आपको नई जो अपडेट्स हैं वो मिलती रहें। तो चलते हैं आप अपनी LINEAR PROGRAMMING प्रॉब्लम पर। देखो स्टेप्स हम लेते हैं कि फॉर्मुलेशन के लिए हमने स्टेप बनाए हैं, इसका थोड़ा सा सिस्टमेटिक में एक बार चलते हैं, सिस्टमेटिक वे में। Steps in formulation of problem. Formulate करना है तो एक एक स्टेप चलेंगे। तो सबसे पहले to determine the decision variable. Decision variable क्या थे हमें जिनके ऊपर डिसीजन लेना है, क्या है वो, कैसे उनको समझना है, कैसे उनको देखना है और कैसे डिसाइड करना है कि कौन कौन से हमारे वेरिएबल डिसीजन वेरिएबल हैं। स्टेप टू में identify the goal, objective function, problem को पढ़ेंगे और उसमें से हम अपना गोल निकालेंगे कि हमारा गोल क्या है, तो वो ऑब्जेक्टिव फंक्शन होगा। फिर आइडेंटिफाई करेंगे हमारे कॉन्स्ट्रेंट क्या है, प्रॉब्लम के अंदर से कॉन्स्ट्रेंट को निकालेंगे। फिर कुछ इम्प्लिसिट कंडीशंस होती हैं, नॉन नेगेटिविटी क्या है, इंटीजर क्या है, तो ये सारे हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे। सबसे पहले स्टेप है to determine the decision variable. अब in this part the most important thing is we will learn to develop the skill and the ability to translate a given real life situation into a linear programming format. So keeping in mind the assumptions and the limitations of our problem. Now in this topic we will have some alphanumeric data uh, to solve the real life problems. तो पहले फॉर्मुलेट करने के लिए डिसीजन वेरिएबल uh, देखना पड़ेगा कि डिसीजन वेरिएबल क्या है। देखो how many, दो क्वेश्चन को हमारा जो आंसर करता हो वो हमारा डिसीजन वेरिएबल होगा प्रॉब्लम में। जैसे अगर हमारी प्रॉब्लम में ये दिया हुआ है कि हमें क्या करना है या कितना, क्या या कितना करें कि हमारा जो गोल है वो सेटिस्फाई हो जाए, वो क्या होगा, हमारा डिसीजन वेरिएबल होगा। एग्जाम्पल लेते हैं, सपोज हमारी एक फैक्ट्री है और उसमें हम दो प्रोडक्ट बना रहे हैं, प्रोडक्ट ए और प्रोडक्ट बी बना रहे हैं, और इसके लिए हमें रॉ मटेरियल चाहिए, लेबर आवर चाहिए, इन्हीं प्रोडक्ट को बनाने के लिए लेबर आवर भी चाहिए, रॉ मटेरियल और लेबर आवर जो है उन दोनों के लिए क्या है, सेम है, ठीक है, बट क्या है थोड़ा सा प्रोपोर्शन बदला गया है। ए प्रोडक्ट में कम मटेरियल लग रहा है या लेबर ज़्यादा लग रही है, या बी में रॉ मटेरियल ज़्यादा लग रहा है, लेबर कम लग रही है, तो प्रोपोर्शन डिफरेंट है, लेकिन हम दो प्रोडक्ट बना रहे हैं with the same labour and the same raw material. तो अब हमारी प्रॉब्लम यह है कि हम दोनों प्रोडक्ट को कितनी कितनी क्वांटिटी में बनाएँ कि जो हमारा प्रॉफिट है वो मैक्सिमाइज हो जाए। अब हमने क्या क्वेश्चन में क्या आया, दोनों प्रोडक्ट को कितनी कितनी क्वांटिटी में बनाए, कितनी कितनी मतलब how many, which product in how many quantity. तो किसने इस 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 क्वेश्चन को आंसर किसने किया है, हमारे प्रोडक्ट्स ने, यानी कि ए और बी जो हमारे प्रोडक्ट हैं, तो प्रोडक्ट ही क्या है हमारे ये इस प्रॉब्लम में, they are decision variable. So product यहाँ कितने डिसीजन वेरिएबल हुए, दो, ए और बी। तो ए और बी हमारे हैं डिसीजन वेरिएबल, ठीक है। अब इनको हम क्या कर सकते हैं, एक्स वन और एक्स टू भी आ, कह सकते हैं, क्योंकि हमें जो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं उसमें इक्वेशन में हम इसको एक्स वन और एक्स टू ही रखेंगे। क्लियर हुआ? तो जो क्वेश्चन में जो इन्फॉर्मेशन हमारे how many और विच को सेटिस्फाई करती हो वो हमारे क्या हो गए, डिसीजन वेरिएबल हो गए। नेक्स्ट स्टेप टू है हमारा identify goal in the terms of objective function. Now अब हमने जो एग्जाम्पल लिया उसमें जरा ऑब्जेक्टिव क्या है हमारा, हमने देखा कि दोनों प्रोडक्ट को ए और बी को कितनी क्वांटिटी में बनाए, क्या हो जाए हमारा प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो जाए। मेन ऑब्जेक्टिव क्या हो गया हमारा, MAXIMIZATION ऑफ प्रॉफिट। यही क्या है हमारा objective function. So the maximization of profit is maximization in this problem, maximization of profit. जो हमने प्रॉब्लम ली है, एग्जाम्पल जो लिया है, उस प्रॉब्लम में हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है, MAXIMIZATION ऑफ प्रॉफिट। अब ये कुछ भी हो सकता है, अगर हम कहें कि हम सेल्स को मैक्सिमाइज करना है या हम अपने रिटर्न को मैक्सिमाइज करना है, तो वो भी क्या होगा, हमारा ऑब्जेक्टिव फंक्शन होगा। क्लियर हुआ? ठीक है। कॉस्ट, अब ये तो बात MAXIMIZATION की, हम कुछ मिनिमाइज भी कर सकते हैं, कॉस्ट को मिनिमाइज कर ले तो भी तो प्रॉफिट हमारा बढ़ेगा, तो MINIMIZATION भी हो सकता है हमारा। अब फंक्शन क्या होगा हमारा इसका, प्रॉफिट MAXIMIZATION का, प्रॉफिट MAXIMIZATION का फंक्शन क्या होगा हमारा, देखो इसको हम कैसे लिखेंगे, z is equal to C one X one plus C two X two plus so on plus C N X N. यहाँ देखो सी एन, सी किसको रिप्रेजेंट करता है, सी किसको रिप्रेजेंट करता है? सी रिप्रेजेंट करता है हमारा per unit amount of objective factor. Objective factor, objective factor क्या था हमारा? ऑब्जेक्टिव फैक्टर है हमारा प्रॉफिट पर यूनिट, तो ऑब्जेक्टिव फैक्टर को रिप्रेजेंट करता है हमारा सी। अब अगर हमें टोटल प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? सी वन यानी कि एक्स वन के लिए प्रॉफिट कितना है, तो एक्स वन की quantity into C one profit की क्वांटिटी, तो ये प्रोडक्ट हुआ हमारा, प्रोडक्ट में कितनी यूनिट बनानी है और इंटू सी वन कर दिया हमने, यानी कि प्रॉफिट कितना है उसका। तो हमारा इससे प्रॉफिट प्लस दूसरे वाले हमारा डिसीजन वेरिएबल से प्रॉफिट, या अभी इस प्रॉब्लम में हमारे पास सिर्फ दो हैं, ये हमारे कितने हो सकते हैं, एन नंबर्स तक हो सकते हैं, दो चार छः प्रोडक्ट मिक्सर। जब वो जैसे कंपनीज होती हैं, अभी सोप मैन्युफैक्चरिंग की कंपनी अगर हम देखें तो नहाने की भी चार तरह की साबुन बन रही हैं, सैनिटाइज़र बन रहे हैं या वॉशिंग बार भी बन रही हैं, तो उसके जो प्रोडक्ट लाइन है वो बहुत ज़्यादा है, तो उसमें प्रोडक्ट मिक्स क्या हो सकता है, वो पांच प्रोडक्ट भी ले सकते हैं, छः प्रोडक्ट भी ले सकते हैं। तो एन क्या हो सकता है हमारा, नंबर ऑफ, कितने नंबर हैं हमारे। तो this is our profit maximization function and C one represent the profit objective factor that is profit. अगर यहाँ हमारा प्रॉफिट है, कहीं सेल होता है तो वो सेल हो जाएगा हमारा, क्लियर। तो this is objective function. Next step है हमारा identify the constant resources of the requirement. अब हमारे पास हम जो प्रोडक्शन कर रहे हैं वो किन किन चीज़ों से कर रहे हैं, क्या वो चीज़ें हमारे पास लिमिटेड हैं? अगर लिमिटेड हैं तो क्या हुआ, वो कांस्टेंट है, है ना। अनलिमिटेड है तो बात ही नहीं है, लेकिन अगर लिमिटेड है तो कांस्टेंट हो गया हमारा। तो अब जैसे ये मेरी प्रॉब्लम थी, हमने जो एग्जाम्पल लिया हुआ था उसमें क्या है, हमने कहा रॉ मटेरियल, हमने कहा कि रॉ मटेरियल हम बना रहे हैं, जो दोनों प्रोडक्ट बना रहे हैं उसमें रॉ मटेरियल जो है वो हम हंड्रेड के जी से ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते। दूसरा था हमारा लेबर आवर, लेबर आवर भी यूज़ कर रहे थे ना हम उसमें, तो लेबर आवर हमारे टू हंड्रेड आवर से ज़्यादा नहीं यूज़ कर सकते। तो ये क्या हो गए हमारे कांस्टेंट हो गए, यानी कि रॉ मटेरियल भी एक कांस्टेंट हुआ और लेबर आवर भी एक कांस्टेंट हुआ। तो रॉ मटेरियल हम हंड्रेड के जी ही यूज़ कर सकते हैं, उससे ज़्यादा है ही नहीं। ये क्या हुई हमारे पास अवेलेबिलिटी है, तो हंड्रेड की अवेलेबिलिटी है और यहाँ टू हंड्रेड की अवेलेबिलिटी है। क्लियर हुआ? तो ये हो गए हमारे कांस्टेंट। अब कांस्टेंट को जो हम मैथमेटिकल फॉर्म में देते हैं, तो मैथमेटिकल फॉर्म क्या देंगे इसकी, A one one plus A one two X one, यहाँ हुआ A one X two plus A one N X one N. ठीक है, तो ये इसको हमें इस तरह से रिप्रेजेंट करना है, A one X one plus A one two X two plus A one N X N, क्योंकि एन क्या था हमारा डिसीजन वेरिएबल एन नंबर्स में थे। अब ये क्या था, दूसरी हो सकती है हमारा, अब ये हमारा रॉ मटेरियल के लिए था, अब लेबर के लिए हम क्या करेंगे, A two one X one plus A two two X two plus so on A two N X N. Clear. अब ये क्या हो सकती है हमारी इनइक्वलिटी में हो सकती है, मोर देन, लेस देन और इक्वल टू, ऐसे ये भी मोर देन, लेस देन और इक्वल टू में आ सकता है। ठीक है, यानी कि यहाँ से क्या आएगी हमारी इक्वेशन भी हो सकती है और ये इनइक्वलिटी भी हो सकती है, तो इनको हम क्या कहते हैं, इनइक्वलिटीज। अब हमने कहा कि हमारे पास अभी इसमें हमने क्या लिया, सिर्फ दो ही वेरिएबल लिए, दो ही कांस्टेंट थे, रॉ मटेरियल और लेबर आवर। अब इसमें हमारे पास और भी हो सकते हैं, तो हम इसका क्या लिखते हैं, ए एम, यानी कि एम नंबर्स तक हो सकते हैं, M is the number of the constraint. दो, दो के साथ हमारे चार भी हो सकते हैं, छः भी हो सकते हैं, तो A M X M plus A M two X two plus so on A M N X N greater than less than equal to. तो यहाँ से क्या आई हमारी इनइक्वलिटीज। ठीक है, तो ए क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा, अब यहाँ ए क्या रिप्रेजेंट करता है हमारा, A represents the per unit quantity of resource, यानी कि जितना हमें एक्स वन को बनाने के लिए, यहाँ एक्स वन को बनाने के लिए कितनी क्वांटिटी चाहिए ए रिसोर्स की, एक्स टू बनाने के लिए कितनी क्वांटिटी चाहिए हमें ए की, ऐसे ही यहाँ ए टू जो है लेबर आ रहा है वो कितने चाहिए हमें एक्स वन बनाने के लिए और कितने चाहिए हमें एक्स टू बनाने के लिए। ठीक है, तो ये हुआ हमारा आइडेंटिफाइंग द कॉन्स्ट्रेंट। अब आते हैं हम अपने फोर्थ स्टेप पे, दैट इज इम्प्लिसिट कंडीशन। देखो कुछ कंडीशन इसमें हमारी इम्प्लिसिट है, दैट मीन्स पहली है नॉन नेगेटिविटी। क्वाइट ऑब्वियस है कि एक्स एंड टू जो है हमारे वो नंबर ऑफ यूनिट्स हैं, हमें प्रोड्यूस करने हैं। दो वेरिएबल हमने लिए, डिसीजन वेरिएबल एक्स और एक्स वन और एक्स टू, तो टेंजिबल एसेट हैं, तो क्या हम उनको माइनस में प्रोड्यूस कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना। या तो हम प्रोडक्शन करेंगे जीरो से ज़्यादा, एक दो चार दस, या फिर हम प्रोडक्शन करें ही ना। अगर प्रोडक्शन नहीं करी तो क्या हुआ, वो ज़ीरो हुआ, और प्रोडक्शन कर रहे हैं तो मोर देन ज़ीरो हुआ। तो नेगेटिव हो सकता है कि हम आधी चीज़ बना रहे हैं, आ, आ, आधी भी पॉजिटिव होती है, ज़ीरो से नेगेटिव में चीज़ बना रहे हैं, तो इसका मतलब है कि जो हमारे डिसीजन वेरिएबल हैं वो हमारे नॉन नेगेटिव होंगे। तो इनको कैसे एक्सप्रेस करेंगे हम, They will be express as x one is greater than equal to zero, x two is greater than equal to zero. तो इसको हमें इस तरह से एक्सप्रेस करना है। This is the condition, implicit condition है ये नॉन नेगेटिविटी की। अब दूसरा एक इंटीजर भी आता है, हम ये मान के चलते हैं कि जो हमारे वेरिएबल हैं वो क्या है, इंटीजर हैं, एक्स वन और एक्स टू से एक्स एन तक आर इंटीजर। लेकिन ये हर केस में पॉसिबल नहीं है, not in every case. Clear है? तो अभी अगर इंटीजर का कुछ नहीं दिया हुआ तो अभी इसको हम छोड़ देंगे, हम सिर्फ नॉन नेगेटिविटी की तरफ ही चलेंगे। हम ये इम्प्लिसिट कंडीशन नॉन नेगेटिविटी की ही लेंगे फिलहाल अपने क्वेश्चंस में, इंटीजर की नहीं लेंगे। आगे आ, कुछ प्रॉब्लम्स में इंटीजर की प्रॉब्लम, इंटीजर को हम एक इम्प्लिसिट कंडीशन के रूप में लेते हैं, बट अभी नहीं लेंगे इसमें, ठीक है। तो इन चार जो स्टेप में हम आ, किसी भी प्रॉब्लम को आ, जो हमारी LINEAR PROGRAMMING प्रॉब्लम में कन्वर्ट कर सकते हैं, और इसको फॉर्मुलेट करने के लिए, एलपीपी में फॉर्मुलेट करने के लिए इन चारों स्टेप्स को ध्यान से पढ़ना बहुत ज़रूरी है और ये आनी भी चाहिए अच्छे से। नेक्स्ट जो हमारी वीडियो है उसमें एलपीपी करेंगे MAXIMIZATION के लिए, in the case of MAXIMIZATION. तो वीडियोस की अपडेट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आप नई वीडियोस की नोटिफिकेशन भी मिल जाए आपको। All the best, thank you, have a nice day.